बैम बूम ड्रीम दोस्तों, कैसे हो, क्या पोजीशन है? इंडिया के सबसे पहले गेमिंग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ कौन कौन से ऐसे गेम्स हैं प्ले स्टेशन 5 पर जिनके लिए मैं एक्साइटेड हूँ। हाँ, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि मैं xbox series x नहीं प्ले स्टेशन 5 लेने वाला हूँ। वैसे आपको भी पहले से ही मालूम था कि मैं लेने क्या वाला हूँ, ठीक है। वाला वाला तो बाद में करेंगे, अब बात करते हैं स्पाइडरमैन जो नया गेम आने वाला है प्ले स्टेशन 5 के लॉन्च के साथ में, माइल्स मोरालेस, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो माइल्स मोरालेस कल्लू स्पाइडर आया तो आया कहाँ से? एक्चुअली माइल्स गोंजालो मोरालेस इस पर्टिकुलर कैरेक्टर का पूरा नाम है, जो सबसे पहले अपीयर हुआ था मार्वल कॉमिक्स की एक सीरीज़ में जिसका नाम था अल्टीमेट फॉलआउट, जो आई थी अगस्त 2011 में। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता चलूँ, अगर आप प्ले स्टेशन 5 के जो ट्रिपल ए टाइटल्स हैं, बड़े बड़े टाइटल्स हैं, उनकी लाइव स्ट्रीम्स देखना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़रूर अभी इसी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में मेरा streaming channel भी है, उसे भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं या फिर कोई लाइव स्ट्रीम करूं तो तेरा भर्राट आप तक पहुंचे बिजली की गति से। अब आगे बढ़ते हैं भाई। अब आप बोलोगे यार मेन कैरेक्टर है तो इस कैरेक्टर की ज़रूरत क्या थी? तो एक्चुअली जो ये सेपरेट यूनिवर्स को बिलोंग करता है, आप समझो फिर Spiderman into the Spider Verse, आपने मूवी देखी होगी तो टू थाउजेंड एटीन में, बहुत ही ऑसम मूवी है। अगर आपने नहीं देखी बॉस तो ज़रूर से ज़रूर देखो। तो सिचुएशन ये थी कि पीटर पार्कर का निपटारा हो चुका है और अब टेक ओवर कर रहे हैं माइल्स मोरालेस स्पाइडरमैन की जगह लेते हुए। जैसे ही ये ट्रेलर रिलीज हुआ, लोगों के मन में एक डाउट आ गया जो कि स्पाइडरमैन के फ़ैन है। मैं तो ज़बरदस्त स्पाइडरमैन का फ़ैन हूँ और स्पाइडरमैन ही मेरा फेवरेट कॉमिकल और ये सब जो भी मूवीज़ वूवीज़ आती हैं, सबसे फेवरेट कैरेक्टर मेरा स्पाइडरमैन ही है। तो मुझे भी ये लग गया कि बॉस ये कहीं डीएलसी तो नहीं आ रही, जो लास्ट टाइम हमने प्ले स्टेशन पे स्पाइडरमैन खेला था उसके बाद कि कहीं ये डीएलसी है या फिर एक अलग ही गेम आ रहा है। कहीं डीएलसी हुई तो दिमाग ख़राब हो जाएगा कि यार ये लोग प्ले स्टेशन की मार्केटिंग कर रहे हैं और साला बेच रहे हैं स्पाइडरमैन के नाम पर ज़रा सी डीएलसी। बट ये क्लियर कर दिया गया है कि जो माइल्स मोरालेस स्पाइडरमैन आने वाला है PS5 के लॉन्च के बाद, जो इसी साल 2020 में लॉन्च होने वाला है, वो गेम एक सेपरेट गेम है और कंप्लीट गेम है, स्टैंड अलोन गेम है, वो कोई पिछले स्पाइडरमैन का डीएलसी नहीं है। तो इस बात को सुन के मुझे जो शांति प्राप्त हुई है मैं आपको बता नहीं सकता, मैं बहुत खुश हूँ। तो इस गेम की स्ट्रीम हम ज़रूर करेंगे लाइव। और अगर थोड़ी बात मैं कर लूँ Spiderman into the Spider Verse movie की, तो बॉस इतने टॉप लेवल का एनिमेशन है उसके अंदर, इतनी टॉप लेवल की विजुअल इफेक्ट्स आर्ट है उसके अंदर कि आपने आज के पहले देखी नहीं होगी। ज़रूर से ज़रूर एक बार फिर से मैं बोलूँगा Spiderman into the Spider Verse movie ज़रूर देखना। एक एक सेकंड एक का जो एनिमेशन है उसमें मिस मत करना, आपको इतनी ज़बरदस्त फीलिंग आएगी अगर आप किसी भी तरह से वी एफ एक्स मूवीज़ को पसंद करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त आपको फीलिंग आने वाली है वो मूवी देखने के बाद। अब हम चलेंगे अगले गेम की तरफ जिसका नाम है होराइजन फॉरबिडन वेस्ट। तो यस, स्पाइडरमैन भी और होराइजन ज़ीरो डॉन जो कि आप फर्स्ट पार्ट कह सकते हो, उसकी भी live stream हमने की थी। दोनों की ही मैं ट्राई करूँगा कि live stream डिस्क्रिप्शन में डाल के दे दूँ। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Horizon Forbidden West Horizon Zero Dawn का एक नेक्स्ट पार्ट है। होराइजन ज़ीरो डॉन जब रिलीज़ हुआ था तो एक नई आईपी के तौर पर रिलीज़ हुआ था, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, एक नया गेम, नया कंसेप्ट। मैंने पहले दिन ही जब ये गेम खेला था तो पहले तीन आवर्स में ही मैंने बात कही थी कि अगर आपको कभी भी कोई नया गेम रिलीज़ करना है और एक अपनी जो गेम, अपनी खुद की पहचान बनाए जो गेम, वो गेम होराइजन ज़ीरो डॉन जैसा ही बनना चाहिए। कंप्लीट काम किया गया था होराइजन ज़ीरो डॉन में हर एंगल पे, हर एंगल पे। वेपन मैकेनिक्स आप कैसे, आप वेपन मैकेनिक्स आप इमेजिन करो कि आपके वेपन्स लकड़ियों के हैं और अदर जो प्रिमिटिव टूल्स हुआ करते थे उसको यूज़ करके, लकड़ियाँ यूज़ करके आपके वेपन्स को तैयार किया गया है। और जो भी सुपर नेचुरल पावर्स उसमें हो सकती हैं वो ऐड की गई हैं। Horizon Zero Dawn medieval plus futuristic game बन चुका था क्योंकि उसी यूनिवर्स है होराइजन ज़ीरो डॉन गेम का। उसके अंदर जो मशीनरी भी एडवांस मशीनरी है, नेक्स्ट लेवल टेक है उस पर्टिकुलर गेम के अंदर ही। जो दोनों का मिक्सचर गुरिल्ला गेम्स लेकर के आए थे। गुरिल्ला गेम्स एक्चुअली सोनी का ही एक स्टूडियो है, सोनी के लिए एक्सक्लूसिव गेम्स बनाता है। वापस से गेम्स की बात करते हैं कि नेक्स्ट जेन हार्डवेयर के साथ और नेक्स्ट जेन इंजन के साथ में जो प्ले स्टेशन 5 पर होराइजन फॉरबिडन वेस्ट रिलीज होने वाला है, उसका आप पूरा एनवायरनमेंट देख कर ही पता लगा सकते हो कि यार ये गेम ऑलरेडी नेक्स्ट जेन लग ही रहा है। ग्राफिक्स कितने ज़बरदस्त हो गए हैं पहले के मुकाबले, और जो आपका विजन एरिया है यानी कि पर्टिकुलर टाइम पे आप जो पूरा एनवायरनमेंट देख रहे हो वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। मतलब क्लोज टू रियलिस्टिक गेम की जो अपील है वो पहुंच चुकी है ऑलरेडी। और जब हम इसको खेलेंगे तो ये क्लोज में कैसा दिखेगा वो इन पर्सन, वो अभी से ही मैं इतना एक्साइटेड हूँ ना, मैं अभी से ही फील कर रहा हूँ उस वर्ल्ड में मैं हूँ, एलॉय कैरेक्टर के साथ मैं यहाँ वहाँ घूम रहा हूँ और जो भी चैलेंजेस मेरे सामने आ रहे हैं उनको मैं कंप्लीट कर रहा हूँ। मुझे लगता ही नहीं कि मुझे आपको ये गेम रिकमेंड करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर आप ऑलरेडी प्ले स्टेशन फ़ैन हैं तो आप ज़रूर ये गेम ट्राई करेंगे और आपने होराइजन ज़ीरो डॉन भी खेला ही होगा। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ होराइजन ज़ीरो डॉन के लिए, और स्टोरी आगे कैसे जाती है वो भी मुझे देखना है। मज़ा आ जाएगी। शैतानी सोच का खात्मा कैसे करना है गुरिल्ला गेम्स के बनाए हुए होराइजन फॉरबिडन वेस्ट में, इस चीज़ का पता लगा लूँगा मैं। भगवान देखते हैं। तो अगले गेम की हम बात करेंगे रेजिडेंट ईविल 8 यानी कि रेजिडेंट ईविल विलेज के। इसका जो स्टोरी लाइन शुरू हो रहा है वो रेजिडेंट ईविल बायोहैजर्ड यानी कि रेजिडेंट ईविल 7 के बाद से स्टार्ट हो रहा है। और जिस एज सिनेरियो में Resident Evil 7 based out of था, उसके बाद से ही कुछ सालों बाद की ये स्टोरी रेजिडेंट ईविल विलेज यानी कि रेजिडेंट ईविल 8 में हमें कंटिन्यू होते हुए दिख रही है। हमने डे वन को ही भूत वाला गेम यानी कि रेजिडेंट ईविल 7 की स्ट्रीम करी थी जब वो रिलीज हुआ था तो। और अब इस गेम में मुझे बहुत ही पोटेंशियल लग रहा है। ट्रेलर देख करके मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं हुई, हालांकि क्लेम कर रहे हैं रेजिडेंट ईविल 7 वाले की अपग्रेडेड आर ई इंजन, यानी कि जिस पे रेजिडेंट एविल के गेम्स बनाए जाते हैं, जिस इंजन पे, उस अपग्रेडेड इंजन पे ये गेम बना हुआ है और ग्राफिकल फिडेलिटी बहुत ही खतरनाक होने वाली है। अगर आप होराइजन जीरो डॉन का जो जंप है पिछले गेम से और इस बार जो उनका इंजन इतना ज़बरदस्त और अच्छा खासा दिख रहा है, वैसा जंप आपको रेसिडेंट इविल 7 से रेसिडेंट इविल 8 में नहीं दिख रहा है। और फिर भी डेवलपर्स बोल रहे हैं कि हाँ अल्ट्रा रियलिस्टिक ग्राफिक्स दिखने वाले हैं आपको हमारे आर ई इंजन में बनाए गए इस सर्वाइवल हॉरर के अंदर। ठीक है भाई, जब आएगा तो देखेंगे तुम्हारा गेम। अब ईथन कैरेक्टर से आप भली भांति परिचित होंगे, जो कि रेजिडेंट इविल 7 का प्रोटैगनिस्ट था, लीड रोल में कैरेक्टर था। लीड रोल तो वैसा बोलना चाहिए, वही बॉलीवुड की मूवी है। <laughs> सो ईथन विंटर्स और उसकी पत्नी मिया आपस में एकदम अच्छे से रहते हैं कि यार फाइनली सब कुछ सॉर्ट आउट हो गया रेजिडेंट इविल 7 में, और अपना एक घर बना के कोने में मस्ती से अपना जीवन यापन वहाँ पे वो करते हैं। बट सडनली क्रिस रेडफील्ड, आप लोग भली भांति परिचित होंगे, पुराना लेजेंडरी हीरो है ये रेजिडेंट इविल गेम्स का भाई साहब। जी हाँ, उनके वर्ल्ड में घुस आता है ईथन विंटर्स और मिया के, और भाई ताबड़तोड़ दुनिया हिला देता है वो ईथन विंटर्स की। फिर समझ लो कि अब ये ट्विस्ट क्या है, यही तो ट्विस्ट हमें अगली वाली रेजिडेंट इविल 8 में पता लगाना है, तो ज़रूर हम खेलेंगे ये वाला गेम भी। बहुत बहुत ज़बरदस्त गेम है भाई भाई। जी हाँ।
Chris? Sorry, Ethan. Why?
अब अगला गेम जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं, बहुत ही अजीब और गरीब गेम है ये, साथ साथ फैसिनेटिंग भी है। तो इसका नाम है, अभी वर्किंग टाइटल है ये, इसका नाम अभी फाइनल नहीं हुआ है, प्रोजेक्ट एथिया या फिर प्रोजेक्ट एथाया, आप इसको अपने अपने हिसाब से बोल सकते हो। ये एक सुपर पावर से ग्रसित एक महिला प्रोटैगनिस्ट है, बहुत ज़बरदस्त सुपर पावर्स हैं इसके पास। एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पर जंप मार सकती है पलक झपकते ही, पता नहीं चलेगा यार यहाँ कैसे आ गई है, अभी तो एक किलोमीटर पीछे थी है। और जिस वर्ल्ड में ये गेम सेटअप है वो भी अजीबो गरीब है, साथ साथ अजीबो गरीब तरह के आपको चमचमाते चमकीले भेड़िए यहाँ वहाँ दिखेंगे और उनसे आपका मुकाबला हो सकता है, या तो फिर ये हो सकता है कि आप उनको टेम कर लो भाई, अपने पक्ष में ले लो और फिर दुनिया भर से फाइट करते चलो और गेम की स्टोरी में आगे बढ़ते चलो। इससे ज़्यादा इस गेम के बारे में अभी कुछ कहा ही नहीं जा सकता क्योंकि डेवलपर्स ने कोई खास जानकारी दी ही नहीं है इसके बारे में। आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि जब इसका नाम ही फाइनल नहीं किया है लोगों ने, प्रोजेक्ट एथिया या एथाया दे रखा है, तो फिर इन्फॉर्मेशन बहुत ही लिमिटेड इस गेम के बारे में। अगले गेम की हम बात करेंगे डीमन सोल। सोल सीरीज में एक और गेम जुड़ता हुआ, बहुत लेट आता हुआ प्ले स्टेशन 5 पे। सोनी कंप्यूटर एंटरटेनमेंट का हक काफ़ी तर इस गेम के ऊपर, बहुत ही तगड़ी फैन फॉलोइंग रखने वाला ये गेम और प्योरली कॉम्बैट पर डिपेंडेंट है ये गेम। अगर आपने अगर आपका ब्लॉक टाइमिंग मिस हो गया तो आप गए, और जो ब्लॉक विंडो है वो बहुत ही माइक्रो सेकेंड की होती है। अगर आपने राइटली टाइम नहीं किया, उसके बाद आपने काउंटर नहीं किया एनिमी को, तो वो चांस आप मिस कर गए।
और फिर आपको अगली बार वेट करना पड़ेगा एनिमी के उस अटैक को आने का। और इसमें अटैक एनिमी अटैक भी काफ़ी वेरिएबल होते हैं और वो बॉस टू बॉस वेरी करते हैं। अलग बॉस आया तो उसके अटैक्स अलग अलग होंगे, वेरी करेंगे कब वो वाला अटैक मारेगा। तो ये गेम ऐसा गेम है कि आप पहली ही सिंगल फाइट में एनिमी के अटैक्स का पता लगा नहीं सकते, आपको फाइट करते रहना पड़ेगा। हो सकता है आप मरो दो तीन बार तब आप जज कर पाओ कि हाँ यार ये इसके जो मूव्स हैं, एनिमी के जो हिटिंग मूव्स हैं, ये इस पर्टिकुलर पर्टिकुलर वैरायटी में काम कर रहे हैं और इसके बाद ये अटैक करता है, वो इस ये अटैक करता है तो मुझे इस तरह से बचना है। तो और और जो हैवी अटैक्स होते हैं उनसे तो आप बच ही नहीं सकते, वहाँ आपको इवेड ही करना है, जस्ट लाइक सेकिरो। तो इस गेम के लिए भी मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, डीमन सोल्स। तो ये आप बोलोगे असैसिन्स क्रीड वॉलहैला की बात करो, वॉलहैला top 5 games की तो मैं बात कर ली, वॉलहैला का कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं असैसिन्स क्रीड का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मैंने असैसिन्स क्रीड ओडिसी के अलावा कोई भी गेम मिस नहीं किया है, सारे गेम मैंने खेल कर खोद मारे हैं असैसिन्स क्रीड के, तो मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ऐसा नहीं है। बट uh, जब मैंने असैसिन्स क्रीड ओडिसी खेला, असैसिन्स क्रीड ओरिजिन्स अगर आपने बहुत अच्छे से खेला है और डीपली टाइम इन्वेस्ट करके उस गेम को पार किया है, साइड क्वेस्ट खेली हैं, तो कहीं ना कहीं आपको असैसिन्स क्रीड ओडिसी फीका लगेगा। uh, मैं सच में मैं चाह रहा हूँ कि वो गेम वाकई में अच्छा निकले। जितना अच्छा सीजीआई ट्रेलर हमने उसका देखा है असैसिन्स क्रीड वॉलहैला का, उतना ही डीप वो गेम निकलना है। मुझे ग्राफिक्स से मतलब नहीं है, स्टोरी डीप होनी चाहिए, वास्ट होनी चाहिए और फिलर्स में थोड़ी सी वैरायटी होनी चाहिए। मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ यार सेम टू सेम फिलर्स को कि यार कंधे पर उठा के किसी को लेके जाओ वैद्य जी के पास, वो यार उनका इलाज करेगा, वापस उठा के लेके आओ, कोई पॉकेट मार के निकल गया किसी बहन जी का तो उसको पकड़ के लेके आओ, यार तुम्हारे पास हिडन ब्लेड है यार, यही सब काम करना बाकी है मतलब। तो यस, मतलब फिलर्स में थोड़ी वैरायटी होनी चाहिए और कॉम्बैट थोड़ा सा इंटेंस होना इंटेंस होना माँगता है, क्योंकि असैसिन्स क्रीड ओरिजिन्स से ही अगर आप देखोगे तो उन्होंने थोड़ा सा ब्लॉक एंड इवेड टाइप का, सोल्स टाइप का कॉम्बैट स्टार्ट कर दिया था असैसिन्स क्रीड ओरिजिन्स के अंदर। और उसके बाद गॉड ऑफ वॉर में भी सिमिलर वही चीज़ हमें देखने को मिली कि block and counter, block and counter. तो ये रही top 5 games की मेरी लिस्ट दोस्तों। आपके क्या पसंदीदा गेम है आ, आप मुझे ज़रूर लिख करके बताइएगा। आप सोच रहे हो कि यार फीफा की तो मैं बड़ा तारीफ़ करता फिरता हूँ कि यार मैं फीफा खेला था ना, ये कर दिया था ना, वो कर दिया था, फलाना ढिमका, तो मैंने फीफा 21 की बात क्यों नहीं करी? अरे इसीलिए नहीं करी ना, मुझे मालूम है क्या होने वाला है। <laughs> वही नई पन्नी में पुराना छाता भेज देंगे, वो देख लेना। नेक्स्ट जेन कंसोल आ गया है, पर नेक्स्ट जेन फीफा हमें अगले साल ही देखने को मिलेगा, मुझे ऐसा लगता है, फीफा 22। <laughs> ओके, मैं चलता हूँ, आप अपने थॉट जरूर लिख करके मुझे बताओ और आने वाले वीडियोस में, आने वाले लाइव स्ट्रीम्स में मैं आपसे फिर मिलने वाला हूँ। एक बार फिर से कहूँगा कि सब्सक्राइब करें अभी के अभी और अपने दोस्तों के साथ में ये चैनल और ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें और डिस्क्रिप्शन में मेरा streaming channel भी है, वहाँ पे भी आप आएँ, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। तो मैं चलता हूँ, आज के लिए इतना ही था। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी को प्रणाम करता हूँ मैं। बाय भगवान।
What is the soul of a man?